मैं Teachmint पर ऑनलाइन क्लासेस क्यों लेती हूँ? <laughs> भला क्यों ना लूँ? ये इंडिया का एक लौता प्लेटफॉर्म है जो 100% फ्री है, बिना किसी लिमिट के। और नई शुरुआत करने के लिए इससे बेहतर और क्या होगा? बस एक स्मार्टफोन चाहिए और सुहानी शर्मा की ऑल इंडिया इंग्लिश क्लासेस हो गई शुरू। इसीलिए तो कहते हैं कि Teachmint पर टीचिंग आसान है। तो आज ही डाउनलोड करें Teachmint, इंडिया का नंबर वन टीचिंग ऐप।
दोस्तों, अगर आप लोग किसी कारण से पार्ट वन में प्रोमोटेड होने के कारण पार्ट थ्री का परीक्षा फॉर्म नहीं भर पाए थे तो फाइनली दोस्तों आप लोगों को परीक्षा फॉर्म भरने का मौका दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, जो छात्र पार्ट थर्ड का परीक्षा फॉर्म नहीं भर पा रहे थे पार्ट वन प्रोमोटेड होने के कारण, उन सभी छात्रों को पार्ट थर्ड का एग्जामिनेशन फॉर्म भरने का मौका दिया गया है। तो आप लोग कैसे एग्जामिनेशन फॉर्म भरेंगे? जितने भी छात्र प्रमोटेड कर गए थे सभी छात्र अपना एग्जामिनेशन फॉर्म भर सकते हैं। कैसे भरेंगे, स्टेप बाय स्टेप आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। और साथ ही दोस्तों, अब आपको ऑफिशियल जो नोटिस जारी किया गया है इसके बारे में तो आपको जानना है ना पहले, तो चलिए पहले ऑफिशियल नोटिस को आपको बताते हैं, तब चलिए आपको बताएंगे कि कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। तो ये दोस्तों आप लोग देख सकते हैं, ये 12 अगस्त को जारी किया गया है ललित नारायण मिथिला विश्वविद्यालय के द्वारा। और इसमें बताया गया है सभी एतत् सभी संबंधित व्यक्तियों को निर्देशानुसार सूचित किया जाता है कि कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के मद्देनज़र विशेष परिस्थिति में वैसे परीक्षार्थी को स्नातक प्रथम खंड में पदोन्नत यानी प्रमोटेड, उन्हें स्नातक तृतीय खंड की 2021 में ऑनलाइन के माध्यम से विलंब शुल्क तीस रुपये के साथ दिनांक 12 अगस्त से लेकर 14 अगस्त तक परीक्षा प्रपत्र भरने का अवसर दिया जा रहा है। सभी छात्र छात्राएं ऑनलाइन के माध्यम से भरे हुए परीक्षा प्रपत्र को प्रिंट आउट निकाल के अपने महाविद्यालय में निश्चित रूप से जमा करें। यानी अगर आप लोग आज और कल, बस दो दिनों का आपको ऑप्शन मिला है, दो दिन के अंदर आप लोग अपना परीक्षा फॉर्म भर के और अपने कॉलेज पे जाके जमा करना है। और कॉलेज पे जाते समय जमा करने समय आपको डॉक्यूमेंट सब लगने वाला है, तो वो सभी डॉक्यूमेंट लेके जाइएगा, पार्ट वन का, पार्ट टू का और पार्ट थर्ड का सारा डॉक्यूमेंट लेके जाइए। जैसे कि पार्ट वन का नामांकन रसीद, पार्ट टू का और पार्ट थर्ड का नामांकन रसीद। इसके बाद पार्ट वन और पार्ट टू का admit card ले लीजिए और इसके बाद पार्ट वन और पार्ट टू का मार्कशीट ले लीजिए, रिजल्ट का ले लीजिए और सारा लेके जाइए और अपने कॉलेज पे जाके जमा कर दीजिए। आधार कार्ड जरूर लेके जाइएगा। चलिए अब आपको बताते हैं ऑनलाइन कैसे अप्लाई करेंगे। इसके लिए यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाइएगा, ठीक है। आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करके आना है और आने के बाद आपको दिख रहा होगा click here to examination form UG part third. Simply आप लोग को इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको नया विंडो खुल के आ जाएगा। और आने के बाद दोस्तों यहाँ पे इंस्ट्रक्शन पहले वाला दिखाई रहा है, लेकिन इसे आपको इग्नोर करना है, फिर नीचे स्क्रॉल करते हुए आना है, लगेंगे, ठीक है। तो इसके बाद आप लोग वहाँ पहुँच जाइएगा और पहुँचने के बाद आपको इस प्रकार से एगो pdf मिलेगा डाउनलोड करने का। उस पर डाउनलोड कीजिएगा तो नीचे में फाइनल सबमिट का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद पेमेंट कर देना है। पेमेंट कीजिएगा और अपना डेबिट कार्ड जो भी है, master card, debit card, credit card जिस सुविधा से आप लोग पेमेंट करना चाहते हैं, यूपीआई जो भी हो उससे पेमेंट कीजिए और कंफर्म कीजिए। कंफर्म करने के बाद आपका पेमेंट सक्सेसफुल हो जाएगा। पेमेंट करने के बाद अगर किसी कारण से आपको प्रिंट आउट का ऑप्शन नहीं मिलता है तो वेट कीजिए 48 घंटा कम से कम, और प्रिंट आउट का ऑप्शन फिर से आपको दे दिया जाएगा। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले नंबर तो यूपीआई आईडी जो भी है उससे पेमेंट कीजिए। पेमेंट करने के बाद ओटीपी डालिए, सबमिट कीजिए। इस तरह से आपका पेमेंट कट जाएगा। कटने के बाद क्या होता है कि काफ़ी सारे छात्रों का पेमेंट फंस जाता है, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको कर लेना है गो बैक, आगे कुछ नहीं करना है, सेंड यानी दोबारा पैसा आपको सेंड नहीं करना। अड़तालीस घंटा तक वेट कीजिए। वेट करने के बाद फिर से अपना एग्जामिनेशन फॉर्म जो है पार्ट थर्ड का है तो पार्ट थर्ड वाले पे जाके क्लिक कीजिए। फिर से उसी यूज़र आईडी और पासवर्ड से आपको लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपके सामने फिर से वही इंटरफेस देखने को मिलेगा। सिंपली आप लोग एग्जामिनेशन फॉर्म वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद फिर से आपको यहाँ से सारा चीज़ इंस्ट्रक्शन आप लोग देख सकते हैं जो भी भरे होंगे। इसके बाद नीचे आइए और जहाँ पे आपको पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा वहाँ पे आपको अभी प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा। तो सिंपली उस फॉर्म को प्रिंट कीजिए और अपने जाके महाविद्यालय में जमा कर सकते हैं। वैसे दोस्तों किन्हीं छात्रों को अगर भरवाना हो तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उनको व्हाट्सअप नंबर रिप्लाई करूंगा, वो छात्र हमसे भरवा सकते हैं। वैसे दोस्तों वीडियो पसंद आया तो लाइक शेयर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।